जय जीवदानी। Beauty with astrology की फाउंडर मैं kaamini khanna आप सभी समझदार श्रोताओं के साथ एक बार फिर saptahik rashibhavishya लेकर हाजिर हूँ। ये saptahik rashibhavishya तारीख 23 august 2020 से लेकर तारीख 30 august 2020 तक का है। सबसे पहले निवेदन कर दूं कि सब्सक्राइब कीजिए मेरा ये channel YouTube slash beauty with astrology. जब आप सब्सक्राइब करेंगे तो पॉपअप होके ऊपर बेल बटन आएगा, उसे क्लिक करते से ही मेरे चैनल की सभी जानकारियां आप तक सबसे पहले पहुंचती रहेंगी। मुझे आपसे शेयर करते हुए खुशी हो रही है कि मेरे चैनल पर आप लोगों ने बहुत अच्छा प्रतिसाद दिया है और मैं भी आपको अच्छे से अच्छे वीडियो न कि सिर्फ astrology के बल्कि जानकारी वाले भी देती रहूँगी। आप लोग इसी तरह मुझे प्रतिसाद देते रहिए। धन्यवाद। मेरा जो राशिफल होता है, कई बार पूछते हैं लोग के लग्न के अनुसार है कि राशि के अनुसार है, तो लग्न के अनुसार ही होता है। कभी बोलने में राशि आ जाता है तो क्षमा चाहती हूँ। तो आइए हम जानते हैं इस सप्ताह में होने वाली घटनाएं। 23 तारीख को ऋषि पंचमी है, गणेश जी पधारे हैं। 22 को आप सबको गणपति बाप्पा मोरया, मंगल मूर्ति मोरया। वैसे तो भीड़ भाड़ नहीं करनी है, ज़्यादा निकलना नहीं है, लेकिन फिर भी अपने घर में आप गणेश उत्सव मना सकते हैं। ऋषि पंचमी के दिन गणेश जी का महाराष्ट्र में विसर्जन होता है 1.5 दिन का। 24 तारीख को है सूर्य षष्ठी। आप सभी बिहारी मेरे जितने, अ, सब्सक्राइबर्स हैं उनको सूर्य छठी की ढेर सारी और सभी देशवासियों को ढेर सारी शुभ मंगल कामनाएं। 25 तारीख को गौरी माँ पधार रही हैं गणेश जी के साथ में। ज्येष्ठा गौरी आवाहन दोपहर एक बज के अट्ठावन मिनट के बाद का मुहूर्त है। 26 तारीख को मासिक दुर्गाष्टमी है और गौरी माँ का पूजन है, ज्येष्ठा गौरी पूजन। 27 तारीख को गौरी माँ का विसर्जन है, ज्येष्ठा गौरी विसर्जन दोपहर बारह बज के छत्तीस मिनट के बाद। अदुख नवमी है, इस दिन भागवत सप्ताह के आरंभ हो जाएंगे। 29 तारीख को परिवर्तिनी एकादशी है और 30 तारीख को मासिक प्रदोष है, मुहर्रम है। सूर्य पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र में दोपहर तीन बज के पाँच मिनट पर प्रवेश कर जाएंगे और बुध शाम को उदित हो जाएंगे। तो ये अच्छी खबर है मिथुन राशि वालों के लिए। तो आइए जानते हैं मेष से लेके मीन राशि तक का rashi bhavishya. इस सप्ताह में तारीख उनतीस के बाद से लेकर तारीख इकतीस तक शनि के साथ चंद्रमा रहेंगे। शनि के साथ चंद्रमा होने पर क्या-क्या बेचैनियां होती हैं ये मैं आपसे पहले एक वीडियो में शेयर कर चुकी हूँ मेरे चैनल पे। तब जो जो उपाय करने चाहिए वो आप कर लीजिएगा। मेष राशि, मेष राशि के लिए अब चंद्रमा की जो मूवमेंट है तुला राशि में, ये आपको दो दिन जो है आपके लग्न पर दृष्टि है और खूब आपको कूल रखती है। आपके वैवाहिक जीवन से आनंद मिलता है और आपको माता से भी आनंद मिलता है। गणेश उत्सव आप आनंद में मनाएंगे। और अभी चंद्रमा तुला में है तो तुला में चंद्रमा होने से आपको हो सकता है व्यवसाय में भी कुछ फ़ायदा मिले, आनंद मिले, सुख मिले। अभी जो बुधादित्य योग बना हुआ है माइंड पर, वो आपको सही डिसीजंस दिलवा रहा है बच्चों से रिलेटेड, अपने अध्ययन से रिलेटेड। मैंने वीडियो डाले हुए हैं सूर्य बुध शुक्र के, और आप देख सकते हैं उसको मेरे चैनल पर। मंगल का भी दिया हुआ है। लग्न में आपके मंगल आपके लग्न का स्वामी बैठा हुआ है, तो आपका उत्साह उमंग, आपका जो पौरुषत्व है, आपका जो पुरुषार्थ है, आपका जो उत्साह है और आपका जो आ, कहते हैं ना काम करने का जो जज्बा है वो बहुत बढ़ा हुआ है और अच्छी बात है। आप अच्छे से इसको निभाइए। मंगल की मैं अगर दृष्टियां कहूँ तो वो दृष्टियां भले इतनी मज़ेदार ना हो, मंगल पर गुरु की दृष्टि है, इसलिए आप पायस रीति से सारे काम करेंगे। आप भाग्योदयकारी अपने काम निपटाएंगे। आपके राहु भी अभी बना हुआ है और राहु अभी आगे अग्रसर है, तो अपने जितने काम जल्दी जल्दी निपटाएं तो अच्छा रहेगा। वैसे आपकी स्थिति आगे भी उनतीस सितंबर के बाद अच्छी रहने वाली है। बड़े भाई बहनों से आपको लाभ गुरु मार्गी होने पर होगा और अच्छी अच्छी और खबरें भी आएंगी, उसके लिए मैं वीडियो डालूंगी गुरु मार्गी होने का। वृषभ राशि, वृषभ राशि के लिए आपके लग्न का स्वामी आपसे द्वितीय राहु के साथ, तो राहु के साथ होने से गलत डिसीजंस, गलत सोच परिवार के लिए और थोड़ा बहुत कलह क्लेश। ये बड़ी अजीब सी बात है कि शुक्र मिथुन के घर में है लेकिन पूरा असर दे नहीं पा रहे हैं और थोड़ी सी आपको विरोधियों से रिलेटेड, पैसों से रिलेटेड है चिंता। अब इन बातों को लेकर आप ज़्यादा परेशान ना हो और महालक्ष्मी की आराधना करें या दुर्गा सप्तशती के पाठ करें। आपके चतुर्थ में जो बुधादित्य योग बना है उससे आपकी घरेलू साज सज्जा, रेनोवेशन, आपके माता से सपोर्ट और कोई प्रॉपर्टी से रिलेटेड काम भी आपके बन सकते हैं। अभी शादी के योग नहीं है और अभी कुछ काम भी अटके हुए हैं, उनके लिए वेट कीजिए एक आध महीना। विदेश रिलेटेड काम खुले हैं उनको आप कर सकते हैं। आप कोई प्रेम संबंध है तो उसमें ज़रा संभल के चलिएगा, लेकिन उच्च कोटि के प्रेम संबंध हो सकते हैं।
अगर आपने विदेश में नौकरी के लिए अप्लाई किया है तो वहाँ पर आपका काम हो सकता है। विवाहित जीवन में आपको सपोर्ट मिल सकता है और आपके पार्टनर्स कोई हैं विदेश से रिलेटेड या विवाहित जीवन में वो चाहते हैं कि आपके कोई ऐसे काम हो जाए विदेश से रिलेटेड तो वो आपको पूरा सहयोग देंगे। मिथुन राशि, आपके लग्न में बैठा राहु शुक्र, शुक्र आपको पूरा असर नहीं दे पा रहा राहु की वजह से, क्योंकि मैं लग्न की बात करती हूँ। राहु जब निकलेंगे यहाँ से तो आप काफ़ी रिलैक्स होंगे, लेकिन तब उससे पहले शुक्र जा चुके होंगे। आपको अभी जो बुधादित्य योग बना है उसका आ, मैं कहूँगी कि जो बुध की स्थिति अच्छी है, अपने कामों को बनाइए फटाफट और रुकिए नहीं कोई भी काम के लिए। कल करूँगा, परसों करूँगा, आज अभी जितना रात तक रोज बैठ के एक काम निपटते हैं निपटाइए। जल्द ही गुरु शनि मार्गी होने पर आपका और अच्छा पीरियड आएगा और राहु केतु बदलेंगे तो भी आप बेटर सोच पाएंगे। अभी तो भ्रमित स्थिति है। पैसा आने की, बड़ा पैसा आने की अचानक से आएगा, आपकी मेहनत से आएगा, आपकी ज़मीन जायदाद से रिलेटेड कोई काम बनेंगे, बड़ी नौकरी का ऑफर हो सकता है, बड़े काम का ऑफर हो सकता है। ठुकराना नहीं है, करना है। आपके बच्चों से रिलेटेड आपकी समस्याएं कंट्रोल में हैं, आप पहले नहीं थी। आपकी पढ़ाई वगैरह से रिलेटेड और आपके बच्चों की पढ़ाई वगैरह से रिलेटेड भी जो समस्याएं थी वो भी अब कंट्रोल में है। आपके माता की जो तबीयत है उस पर थोड़ा खर्च है, लेकिन आगे चल के उनकी तबीयत और घरेलू साज सज्जा दिवाली अच्छी जाएगी आपकी। कर्क राशि, कर्क राशि के लिए अब आपके लग्न का स्वामी जो है ये इसकी स्थिति दो चार दिनों के लिए, पाँच दिनों के लिए अच्छी है। फिर शनि के साथ आएगा तीस इकतीस तारीख, उनतीस तीस इकतीस को तो थोड़ा सा कॉन्शियस रहिएगा। अपनी तबीयत के लिए शिव जी की आराधना करिएगा, पानी ज़्यादा, रेस्ट, खाना गलत नहीं, ये सब चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। और अगर मन वन उदास होता है तो मैंने वीडियो डाला है, उसको ध्यान से देखिए। चंद्र शनि साथ में आते हैं तो क्या होता है, उसका उपाय दिए हैं मैंने। बुधादित्य योग बना है आपके द्वितीय स्थान पे, घरेलू सपोर्ट से पैसे आना, बोलने चालने के काम में फ़ायदा, काउंसलिंग, कंसल्टेशन, सिंगिंग, कहीं नेता अभिनेता हैं आप, उन उसका फ़ायदा, आपको कोई भी बड़ा पैसा आना सरकारी दरबारी और विदेश रिलेटेड कारोबार में उन्नति होना, ये सब कार्ड्स पर दिखता है मुझे। ज़मीन जायदाद से रिलेटेड कोई काम आपके हैं तो वो भी निपटाइए, बड़ा काम होने जा रहा है। कोई नौकरी के लिए आवेदन भरा है तो अब जो नौकरी मिलेगी बहुत उचित होगी, तो छोड़िएगा नहीं। अभी नौकरी मिलेगी, आगे चल के आपकी उन्नति हो जाएगी। बच्चों की भी उन्नति हो रही है, वो आपका साथ दे रहे हैं, पिता आपका साथ दे रहे हैं।
और थोड़ी बहुत जो बेचैनी है वो आते कुछ दिनों में राहु बदलने के बाद आपको बहुत फ़ायदा है, तो रिलैक्स रहिए। सिंह राशि, लग्न में सूर्य बुध, काफ़ी आप अपने आप को कॉन्फिडेंस में पाते हैं। आप अगर नेता हैं, अभिनेता हैं तो बहुत फ़ायदा है। इन दिनों आपको लाभ भी है और खूब सारा लाभ है, लेकिन संभल के अभी जो काम आ रहे हैं उसको छोड़िए नहीं और काम लेते जाइए। आपको कुछ यात्राएं भी करनी पड़े काम से रिलेटेड तो कोई बात नहीं। माता से सपोर्ट, माता की तबीयत अच्छी, घरेलू सुख सुविधा, प्रॉपर्टी से रिलेटेड काम और कुछ काम जो ऐसे अटके हुए हैं जो लोन्स वगैरह से रिलेटेड, बैंकिंग व्यवहारों से रिलेटेड, तो उसके लिए घबराइए नहीं, क्योंकि आगे चल के ये काम अच्छे हो जाएंगे। और जब और भी मैं कहूँ कि दो पाँच साल की जो स्थिति है वो थोड़ा सा संभल के बीच बीच में रहने की, लेकिन कोई ख़राब स्थिति नहीं आएगी। हाँ, बशर्ते कि गुरु जब नीच के होंगे तब थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा अपनी हेल्थ का, तब देखेंगे। अभी जो फ़िलहाल सरकारी कामों से फ़ायदा है या अभिनेता है तो फ़ायदा है, अपना कॉन्फिडेंस का फुल यूज़ कीजिए। परिवार का फुल सपोर्ट है, लेकिन थोड़ा बहुत खर्चा होगा परिवार पर, तो उसको नेगेटिव मत लीजिए, क्योंकि इनकम तो चालू है तो, और किसी प्रकार से इनकम एक परसेंट अगर स्टॉप है भी तो भी अभी चालू हो जाएगी, आप टेंशन मत लीजिए, अभी अच्छा समय आ रहा है। कन्या राशि, कन्या राशि के लिए आपके लग्न का स्वामी जो है द्वादश में बैठा है, भले सूर्य के साथ बैठे हैं बुध, लेकिन थोड़ी तबीयत को संभालना ज़रूरी है, उस पर थोड़ा सा खर्च हो तो भी चलेगा। आपके थोड़े कॉन्फिडेंस लेवल डगमगाए हुए हैं, लेकिन संभाल लेंगे सूर्य उसको, और विदेश रिलेटेड काम बनाएंगे। आपके जो प्रेम संबंध उच्च कोटि के, उनसे आपको फ़ायदा, विदेश रिलेटेड कामों में फ़ायदा। राहु शुक्र के भ्रमण से मीडिया से रिलेटेड काम बने आपके, उससे फ़ायदा। बहुत उत्साह है आप में कि काम करना है आपको, बट इन दिनों थोड़ा तबीयत का ब्लड से रिलेटेड प्रॉब्लम या कोई चोट वोट लगना, इन सब चीज़ों का ध्यान रखिएगा। कोई हेल्थ का बड़ा उपाय मिल जाएगा आपको, और तो वो उपाय आप कर सकते हैं। विवाहित जीवन में कलह क्लेश न करें, और अगर माइंड परेशान है रहता है तो महामृत्युंजय के जाप या शिव जी को काले तिल चढ़ा सकते हैं आप। घरेलू सुख सुविधाओं में अगर थोड़ी बहुत अभी बाधा रह गई है तो माता से सलाह लें और आप कर सकते हैं। जैसा कि मैंने पहले भी आपको कई बार कहा है कि आपको महाकाली की और कृष्ण की पूजा हमेशा सूट करेगी। तो जो आपके काम बन रहे हैं इन दिनों, उनको आप करते जाइए। आगे जब लग्न में बुध आएंगे तो बहुत अच्छा समय आएगा काम के लिए। तुला राशि, तुला राशि के लिए आपके लग्न का स्वामी शुक्र जो बेहद अच्छी स्थिति में है और आपको अच्छे से अच्छा ऑफर दिलवा सकता है मीडिया से रिलेटेड। अगर आप ज्वेलरी में हैं, अगर आप ऐसे रुई के कामों में हैं, अगर आप कोई ऐसे कपड़े के कामों में हैं, अगर आप आर्टिस्ट हैं, सिंगर हैं, अगर आप कोई टेक्निकल काम में हैं, अगर टीचर हैं, आपको फ़ायदा होने जा रहा है। अगर आप नेता अभिनेता हैं, कुछ सरकारी दरबारी नौकरी कामों में हैं, ओहदे पर हैं, तो आपको पैसे से लाभ होने जा रहा है। और अगर आपके विवाहित जीवन से सपोर्ट है, पार्टनर से सपोर्ट है, तो भी लाभ होने जा रहा है। तो जो भी पैसा जो भी आता है उसको मना मत कीजिए। परिवार में खुशी का माहौल रहेगा। माँ की तबीयत का और घरेलू सुख सुविधा का ज़रा ध्यान रखिएगा। अपने पेट से रिलेटेड समस्याओं का थोड़ा बहुत ध्यान रखिएगा, नर्व से रिलेटेड। और आपके कोई छोटे भाई बहनों के थोड़े बहुत छोटे छोटे प्रॉब्लम्स हैं तो उसको सॉर्ट आउट कर दीजिए, उनकी मदद कीजिए। उत्साह नहीं बढ़ता, लेजीनेस लगती है, तो महाकाली की आराधना में ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडा विच्चे के जाप कर सकते हैं। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि के लिए आपके लग्न का स्वामी जो है वो काफ़ी स्वस्थ है, षष्ठ में बैठा है, विरोधियों का सामना कर रहा है और आप भी सजग हैं। और लेकिन इन दिनों जो राहु अष्टम में थे उससे आपकी जो बेचैनियां हैं, वहम है, भ्रम है, वो बढ़ गए हैं। उनको बढ़ने मत दीजिए। अभी जाते जाते राहु आपको थोड़ा बहुत और परेशान करके जा सकते हैं, तो वहमों को बढ़ाइए नहीं। आगे आपको सप्तम में राहु आके कोई बिजनेस का पार्टनर अच्छा मीडिया के कामों के लिए देंगे। अभी भी काम ऑफर हो रहे हैं वो कीजिए। परिवार से थोड़ा कम सपोर्ट है या काम में थोड़ी सी लेजीनेस है या तबीयत खराब है या और किसी प्रकार का कोई कहूँगी कि अड़चन है, जो अभी ये वायरल अभी जो वायरस वगैरह चल रहा है, इसको आप ओवरकम कर सकते हैं पिता के सपोर्ट से। और जो काम मिल रहा है उसको करके, जो सरकारी दरबारी काम, कभी लीक से हट के काम मिलते हैं, जो काम आप करना चाहते हैं उससे हट के कुछ काम मिले तो वो भी ले लीजिए हाथ में, पैसा मिलेगा और लाभ होगा आपको। धनु राशि, धनु राशि के लिए लग्न में बैठा गुरु आपके कॉन्फिडेंस लेवल को बढ़ाता है, माता से सपोर्ट देता है। आने वाले दिनों में 22 नवंबर के बाद सजग रहना। अभी तो फिलहाल जितनी स्थिति है उसको कैश करिए, काम मिलते हैं जितने सबको हाँ बोलते जाइए। और साथ साथ आपके जो प्रेम संबंधों में जो काफ़ी आप आश्वस्त हैं, लेकिन याद रखिएगा कि आपकी शादी के योगों में राहु अभी अड़चने डाल रहा है। 22 सितंबर से लेकर 22 नवंबर तक अचानक शादी के योग खुलेंगे। उस समय अगर आप कर सकें कोई वर वधू चयन तो इमीडिएट कर लीजिएगा। आपके बच्चों से आपको फुल सपोर्ट है। अगर माताएं गर्भधारण करना चाहती हैं तो कर सकते हैं। इनको काफ़ी ध्यान भी रखना पड़ेगा, अपने गर्म चीज़ें ना खाएं और किसी प्रकार से भी गुस्सा ना करें, क्रोध ना करें, ना अपनों पर ना अपने बच्चों पर और ना बच्चे आप पर क्रोध करें। आपको थोड़ा सा जो काम भी मिल रहा है अगर हमारे पुरुष वर्ग भाइयों को या हमारी स्त्रियों को, तो वो काम को तुरंत इमीडिएटली ग्रैब कीजिए। जो भी फ़ायदा है आपको बैंकिंग रिलेटेड या नेतागिरी, अभिनेतागिरी, टेक्निकल जॉब्स, आपके मीडिया से रिलेटेड काम, आपके कुछ ऐसे काम जिसमें राइटिंग वर्क है या आप कोई खेतीहर हैं या कोई ग्रीन चीज़ का काम करते हैं, धान्यों का काम करते हैं, तो उस सब कामों में आपको फ़ायदा मिलने जा रहा है। आप उसका फुल फ़ायदा उठा लीजिए। विवाहित जीवन में कलह क्लेश मत कीजिए और वो आपको कोई पार्टनर सपोर्ट देता है तो वो भी ले लीजिए। मकर राशि, लग्न में बैठकर शनि अभी वक्री है तो बेचैनी है, काम ज़्यादा है और गलत गलत ख्याल आते हैं कि ये हो गया वो हो गया, बट वैसा नहीं है। भ्रमित कर रहा है राहु, लेकिन फिर भी आपको कुछ ना कुछ संभाले हुए है। अभी राहु माइंड पर आएगा तब की बात तब करेंगे, फिलहाल तो जा रहा है राहु और जाते जाते आपको कुछ ना कुछ फ़ायदा दे जाएगा, विदेश रिलेटेड काम दे जाएगा। और अभी आपके कामों को आगे बढ़ाने के लिए कोई पार्टनर मिले तो ज़रूर ले लीजिए। और साथ साथ आपके विवाहित जीवन में अभी फ़िलहाल चार से पाँच दिन छः दिन अच्छा समय है, उनके सपोर्ट से, पार्टनर के सपोर्ट से बढ़िए। उसके बाद उनकी तबीयत उनतीस तीस इकतीस को संभालिएगा। माता से फुल सपोर्ट, ज़मीन जायदाद का काम अगर करना है तो कीजिए, और कोई साजो सज्जा करनी है, घर में रेनोवेशन वगैरह करानी है, वाहन खरीदना है, गाड़ी लेनी है, वो भी ले सकते हैं। कुंभ राशि, कुंभ राशि के लिए लग्न का स्वामी है शनि, द्वादश में बैठकर वक्री है तो थोड़ा तबीयत की चिंता है और अपमान वगैरह होना या आपकी प्रेमिका से मनमुटाव होना, प्रेमी से मनमुटाव होना, ये सब कार्ड्स पे दिखता है। विदेश से रिलेटेड कामों में व्यत्यय आना ये दिखता है। इसके लिए आप कर सकते हैं श्री कृष्ण या महाकाली की आराधना और दुर्गा सप्तशती के पाठ कर सकते हैं, हरे कृष्णा के जाप कर सकते हैं। आपके जो माइंड चल रहा है ना अभी एक बहुत ज़्यादा विलासिता की ओर और बहुत ज़्यादा ईश्वर की ओर, उसको थोड़ा लगाम दीजिए, क्योंकि आगे भी आपको जो पैसे आएंगे अभी दो चार महीने उसको संभाल लेना है आपको पैसों को, ताकि आगे चल के ये पैसे आपके काम आए। अभी फ़िलहाल जो आपके विवाहित जोड़े से जो सपोर्ट है या वो कह रहे हैं कि ये काम कर लो, तो उनकी सुन लीजिए और उनको अगर व्यवसाय में साथ लेना है तो ले लीजिए। पिता को भी ले सकते हैं, छोटे भाई बहनों को भी ले सकते हैं। तो ऑफर्स काफ़ी खुली हैं। आपके कोई यात्राएं हैं तो वो भी शुभ होंगी। और आप कोई ज़मीन जायदाद से रिलेटेड काम करते हैं, स्टेट एजेंट वगैरह का, तो वो भी आपका सक्सेसफुल होगा। अगर आप कोई नौकरी चाहते हैं तो इमीडिएट आप नौकरी ढूंढिए और ज्वाइन करने की कोशिश कीजिए। मीन राशि, लग्न के स्वामी अभी हैं वक्री, तो इस वजह से आपको थोड़ी परेशानी हो सकती है। आप एक बात ध्यान रखें कि अभी फ़िलहाल समय जो है फिर भी फेवरेबल है, पैसा आ रहा है, आपके विरोधियों का सामना हो रहा है। अगर आपके कोई परेशानी है कि लॉकडाउन की वजह से हो रहा है तो वो गुरु शनि के मार्गी होने के बाद ही ठीक होगा। अभी फ़िलहाल घरेलू साज सज्जा का ध्यान देना, परिवार में सुख भोगना, उन पर गुस्सा नहीं करना, अपनी हेल्थ को संभालना, अपने व्यवसाय की चिंता आगे के लिए करना, कोई कार्यों की अभी से प्लानिंग करना, ये सब आपको करना चाहिए। अभी जो लेजीनेस वगैरह बनी हुई है वो सब अपने आप ठीक हो जाएगी, थोड़ा दिन जाने दीजिए। अभी फ़िलहाल समय को संभालिए और जो पैसा आ रहा है जितना भी उसको संभाल के रखिए। मैं kaamini khanna बता रही थी मेष से लेके मीन राशि तक का rashi bhavishya. फिर मिलूंगी इसी तरह saptahik rashibhavishya लेकर, तब तक के लिए आज्ञा दे, धन्यवाद और नमस्कार। Beauty with astrology का नारा है, व्यवसाय बढ़ाइए, पौधे लगाइए, पोल्यूशन हटाइए और पर्यावरण की स्थिति को अच्छा करें। राहु केतु शनि की शांति के लिए अपने माता-पिता की, सास ससुर की और सभी बुजुर्गों की सेवा कीजिए। God bless you, take care and good bye.